दोस्तों, आप लोगों को कुछ वीडियो क्लिप दिखाने वाला हूं और ये वीडियो क्लिप देखने के बाद आप लोगों को डिसाइड करना है क्या ये लोग सही कर रहा है या फिर गलत कर रहा है। यहाँ पर आप लोगों को बताने वाला हूं कि recoveryagents जो है वो उनके ऊपर जो भी है गाइडलाइंस है, आरबीआई जो है गाइडलाइंस निकाले हैं। यहाँ पर recoveryagents अगर कुछ गाइडलाइंस फॉलो नहीं करता है, कुछ क्या कुछ भी फॉलो नहीं करता, अगर नहीं करता है तो वहां पर आप लोगों को करना क्या है, किस तरीके से उससे बचना है, कैसे उनसे डील करना है, वो भी आप लोगों को बताऊंगा इस वीडियो में। तो वीडियो पूरा देखिए पूरा एंड तक, क्योंकि आप लोगों को सही तरीके का जानकारी मिलेगा। वीडियो नहीं देखोगे तो सही तरीके का जानकारी नहीं मिलेगा। दोस्तों, अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किया तो सभी से मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूंगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर कुछ क्लिप्स मैं दिखाना चाहता हूँ, लेकिन साउंड जो है उसको कम कर रहा हूँ या फिर जो है म्यूट कर रहा हूँ। इसके पीछे का रीजन मैं बता देता हूँ, क्योंकि यूट्यूब का पॉलिसी है कुछ, अगर मानो कि इस तरीके का हेटफुल स्पीच या फिर कुछ भी है, लगता है कि कोई भी ऐसा चीज है वहां पर साउंड ऐसा आ रहा है कि भाई कुछ झगड़ा कर रहा है ऐसा कुछ, तो वहां पर दिक्कत आ सकता है। इसलिए मैं आप लोगों को साउंड नहीं सुना रहा हूं, या फिर सुनाऊंगा तो थोड़ा सा कट करके जो है वहां पर म्यूट करूंगा, बाद में जो है इस तरीके से आप लोगों को साउंड सुनने को मिल, मिल सकता है। तो वीडियो पूरा देखिए, यहाँ पर आप लोगों को क्लिप देखने को मिलेगा और वो क्लिप जो है सब्सक्राइबर दोस्त ने भेजा है।
দেখাবি কি না দেখাবি?
जब वो घर पे नहीं था तब ये recoveryagents घर पहुंचा।
চিটিংবাজি করছেন।
अब घर पहुंचा तो क्या हुआ, घर पे महिला था। जब घर पे आया तो घर पे सिर्फ उनके माँ घर पे थे। तो यहाँ पर क्या हुआ, तो बदतमीज से जो है वो बात कर रहा था जो भी एजेंट। यहाँ पर आप लोगों को क्लिप देखने को मिल रहा है कि बात करते हुए वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर मेरे वीडियोस जो है हर कोई देखता है, क्योंकि मेरे सब्सक्राइबर दोस्त है उनके साथ ये हुआ है, मुझे ये वीडियो फॉरवर्ड किया है, मैंने उनको बताया था कि आप जो है आप लोगों के साथ अगर कुछ ऐसा होता है तो आप लोग जो है वीडियो जरूर से जरूर बना लेना। तो ये एक बहुत बढ़िया चीज किया है, क्योंकि ये जो भाई साहब आया है घर पे, इनको पता नहीं है कि भाई recoveryagents के ऊपर कितना ज्यादा गाइडलाइंस है और अगर ये वीडियो बना रहे हैं तो इसके पीछे भी क्या हो सकता है इनको शायद पता नहीं है। इन लोगों को क्या करना है, मतलब इन लोगों के ऊपर भी जो है प्रेशर रहता है, इन लोगों को प्रेशर दिया जाता है कि भाई नहीं, कि जैसे तैसे करके पैसा लेना है, नहीं तो भाई कंपनी बंद हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। तो ये लोग क्या करते हैं, जब आप घर पे नहीं रहोगे तब ये जो है आपके घर पे आएगा। और ये जो है सरासर जो है ये एक इलीगल वे में काम कर रहे हैं, क्योंकि आरबीआई के गाइडलाइंस में ये लिखा है साफ तौर पे कि जब तक आप नहीं बोलोगे तब तक वो आपके घर पे नहीं आ सकता। तो यहाँ पर ये जो भी भाई साहब यहाँ पर घर पे आया है, जब आप घर पे नहीं हो तब आया है। अब घर का महिला अगर यहाँ पर अकेला है तो यहाँ पर अगर कोई भी ऐसा आदमी आके इसे डराता है तो यहाँ पर लोन किसने लिया था, क्या उसने घर वालों ने लोन लिया था या फिर जिसने घर पे जिसने लोन लिया था उस, उससे बात करना था। लेकिन वो क्या किया, वो आपके घर पे आ गया जब आप नहीं रहे। ऐसा क्यों करते हैं वो लोग? सिर्फ आपको डराने के लिए। आप लोगों को ऐसे यहां पर सुनने को मिलेगा कि भाई चलो मैं पुलिस स्टेशन में चलो, मतलब वो आपको डरा रहा है। आप लोग समझो चीज को, आप लोग डर जाओगे ये सब देख के कि भाई चलो पुलिस स्टेशन। आप लोगों को लगेगा भाई सच में जो है पुलिस स्टेशन में जाऊंगा तो फंस जाऊंगा। भाई अगर आप सच में ही वहां पर जाके अगर वहां पर कंप्लेंट डाल दिया ना, तो ये जो भी recoveryagents है ना, इसका जो है टाई टाई फीस हो जाएगा। आप लोगों को यहाँ पर डरना नहीं है। यहाँ पर मानो ये जो भी वीडियोस का क्लिप जो है यहाँ पर भेजा है, ये वीडियो एक एविडेंस के तौर पे आप आरबीआई को मेल कर सकते हो, या फिर आप लोग नियरेस्ट बाय पुलिस स्टेशन में जाके वहां पर कंप्लेंट कर सकते हो। वो वीडियो एक एविडेंस होने वाला है, आपके घर के महिला के साथ बदतमीजी किया है, उसके अकॉर्डिंग जो है वहां पर एक कंप्लेंट दर्ज कर सकते हो, क्योंकि आप घर पे नहीं थे। आरबीआई का गाइडलाइंस यहाँ पर लिखा है कि कोई भी अगर बोरोवर है, अगर कोई भी विजिट करने वाला है, कोई भी एजेंट, तो बोरोवर को पहले फोन करना पड़ेगा, फोन करके बोलना पड़ेगा। अगर घर पे नहीं है तो वो घर विजिट नहीं कर सकता। गाइडलाइंस अगर है, अगर ये गाइडलाइंस फॉलो नहीं कर रहे, बैंक हो चाहे एनबीएफसी हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सभी के ऊपर सेम गाइडलाइंस अप्लाई होता है। अगर इस तरीके की चीजें करता है तो डरना आप लोगों को नहीं है, डरना उन लोगों को है। यहां पर आप लोगों को बता रहा हूं, डरना आप लोगों को नहीं है, डरना उन लोगों को है। और ये जो है आप लोगों को समझना है, आप लोगों को ये सही तरीके से जो है अप्लाई करना पड़ेगा, नहीं तो वो लोग आप लोगों को डराने का कोशिश करेगा, ठीक है। क्योंकि घर के महिला रहेगा, घर का महिला को थोड़ी पता है इतना, जो भी इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप मेरे वीडियोस देख रहे हो तो आप लोगों को पता होगा। लेकिन घर पे वो अटैक क्यों करते हैं? ताकि लोग डरे, घर के अंदर जो है जो भी सदस्य है वो डर जाए और जो भी चीजें हैं पैसा जैसे तैसे करके अरेंज करके दे दे, क्योंकि इज्जत का सवाल है, घर पे आकर चिल्ला चिल्ली करते हैं। लेकिन आप लोगों को बता दूं, ये तो टोटली इलीगल काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर आप लोग अपना खुद का जो है वहां पर काम कर सकते हो, आप लोगों के ऊपर कोई भी गाइडलाइंस नहीं है। गाइडलाइंस उन लोगों के ऊपर है। आप लोगों को अगर बोला जा रहा है कि हाँ चलो पुलिस स्टेशन में जाके, मैं पुलिस स्टेशन में जाके देखता हूँ, वो कभी भी पुलिस स्टेशन के अंदर जाएगा ही नहीं। अगर जाएगा भी तो आप इस तरीके से उनके ऊपर कंप्लेंट डाल देना तो वो उल्टा जो है उनका नौकरी चला जाएगा। इसी तरीके से आप लोगों को इससे डील करना होगा। आप लोगों को यहाँ पर जो भी एजेंट्स आपके घर पे बिना बताए आ रहे हैं, और आप लोगों को यहाँ पर वीडियो बनाना पड़ेगा। सबसे पहले ये एक आ, बहुत बढ़िया जो है मैं बोलना चाहता हूँ कि सब्सक्राइबर दोस्त के घर पे जो भी वीडियो बनाए हैं, उनके माताजी जो वीडियो बनाए हैं, बहुत बढ़िया काम किया है। एक एविडेंस जो है उनके पास रह गया है। बार बार आईडी कार्ड पूछ रहे हैं, कोई भी डीआरएन सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो भी है उस, उनके पास कोई भी ऑथराइजेशन लेटर नहीं है, सिर्फ वो बोल रहा है मेरे पास I card है, मेरे पास I card है, फिर भी वो नहीं, नहीं दिखा रहा है कि भाई I card में नाम क्या लिखा है या फिर कहां से आ रहा है, नहीं दिखाया, वो उल्टा करके रखा है I card को ताकि सही तरीके से उसको दिखाया ना जा सके। तो यहां पर आप लोगों को समझना है कि उनके मन के अंदर भी डर है, आप लोगों को डरना नहीं है, उनके मन के अंदर जो डर है उसको एक्सपोज करवाना है, उनको बाहर दिखवाना है, ऐसे उनसे बात करना है कि आप लोगों को ऐसे दिखाना है कि भाई मैं डर नहीं रहा हूं, तुम डरो, ठीक है। इसी तरीके से जो है वहां पर बात करना होगा उन लोगों से, तभी वो लोग सुधरेगा और तभी वो लोग आप लोगों को परेशान करना बंद करेगा। यहाँ पर इस तरीके से आपके घर पे मुड़कर भी नहीं आएगा। सिर्फ आपको ये स्टेप्स फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप ये फॉलो करते हो तो आप लोगों को डेफिनेटली बता रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बता रहा हूँ, कोई भी माइकलाल आप लोगों को परेशान नहीं करेगा, कोई भी आपके घर पर मुड़ के भी नहीं आएगा। अगर आता भी होगा तो आप लोगों को स्टेप्स पता हो गया, आप लोगों को सेम तरीके से स्टेप स्टेप करना पड़ेगा, वो भी जो भी एजेंट होगा वो भी नहीं आएगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए चलते रहो, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।